Students, Welcome in the Lecture on Chemical Bonding and especially we are discussing about the Molecular Orbital Theory. तो बच्चों आपका स्वागत है इस Lecture Series में जहां पर हम Chemical Bonding के बारे में पढ़ रहे हैं और इसमें हम especially discuss कर रहे हैं Molecular Orbital Theory को इससे पहले हमने जो दो Lecture Molecular Orbital Theory के बारे में जो हमने पढ़े उसमें हमने क्या पढ़ा? उसमें हमने पढ़ा कि Molecular Orbital Theory के Salient Features क्या होते हैं Difference क्या होता है Valence Bond Theory और Molecular Orbital Theory में What is the difference between Molecular Orbitals and Atomic Orbitals and what is the difference between Bonding Molecular Orbitals and Anti-Bonding Molecular Orbitals? उसके बाद आपने देखा कि जो नेक्स लेक्टर था उसमें हमने देखा कि किस तरीके से Molecular Orbital का Formation होता है तो Molecular Orbital का Formation जो है वो SS Orbital जब ओरलाप करेगा, SP जब ओरलाप करेगा, PP ओरलाप करेगे तो किस तरीके से वो Molecular Orbital फॉर्म करेंगे अब हम इस लेक्टर में हम पढ़ेंगे कि हम Molecular Orbital Energy Level Diagram कैसे ड्रॉ करेंगे मतलब जो Energy Level Diagram होते हैं Molecular Orbitals के लिए उन्हें हम कैसे ड्रॉ करेंगे तो उसे हम इस लेक्टर के माध्यम से सीखेंगे अब हमें Molecular Orbital Energy Level Diagram ड्रॉ करना हो तो हमें क्या करना होगा हमें क्या करना होगा बच्चों हम जानते हैं कि हम Electronic Configuration को पहचानते हैं और हम जानते हैं कि अगर हम Electronic Configuration की बात करें तो 1S, then 2S, then 2P यह जो Energy का Order है वो इस तरीके से होता है कि सबसे कम Energy किसकी होती है 1S की, then 2S की, then 2P की तो हमें क्या करना है सबसे पहले Atom के Orbitals को Arrange करना है एक साइट, अगर हम Diatomic Molecule की बात कर रहे हैं अगर हम बात कर रहे हैं कि एक Molecule का Formation हो रहा है जो कि A2 Type है A2 Type Molecule का Formation देख रहे हैं तो एक Atom A होगा और दूसरा Atom BA होगा दोनों A Atom होगे तो A Atom के Atomic Orbitals को Arrange करेंगे एक Extreme साइट पर और दूसरी Right Extreme पर हम दूसरे Atom के Orbitals को Energy के क्रम में उसको Arrange कर देंगे तो जो भी Orbitals उसके Configuration में है उसके According 1s की Energy सबसे कम होगी अगर Electron 1s में ही है तो केवल वही Orbitals शो करेंगे अगर Electrons केवल 1s2 और 2s2 में है तो 1s भी शो करेंगे और 2s भी शो करेंगे और अगर Electrons 1s में है 2s में है और 2p में भी है तो हम ये तीनों Atomic Orbitals को Energy के बढ़ते वे करम में Left Side में और Right Side में रखेंगे जो की Atom के Atomic Orbitals होंगे तो जब हम ये कर देंगे अब हम इसको Draw करेंगे जब हम ये Draw कर रहा होंगे तो उस समय आप देखेंगे कि हम जो है A हमने मान लिया ठीक है तो हम क्या करते हैं देखिए सबसे पहले हमने जो Atomic Orbitals रखा वो रख दिया 1s ये किसका है A का A का क्या है Atomic Orbitals एक एटम का जो की Linearly Combine करने वाला है फिर हमने क्या किया दूसरा जो Orbitals है जिसकी Energy से ज़्यादा होती है वो है 2s Orbitals और उसके बाद जो Orbitals है वो क्या है 2p Orbitals तो पहले हमने इनको Arrange कर दिया ऐसे ही हमने क्या किया कि इस Left Side पर हमने 1s Orbitals दूसरे A Atom का यानि ये क्या है Atomic Orbitals फिर हमने किसको रख दिया 2s Orbitals की Energy को फिर हमने किसे रखा 2p Orbitals की Energy को तो पहले हमने क्या किया ये Extreme Side पर हमने जो Energy के अधार पर उनके Atomic Orbitals को Arrange कर दिया अब हमने इन Atomic Orbitals को Arrange किया है तो क्या होगा In Orbitals का क्या होगा Linear Combination 1s का 1s के साथ Linear Combination होगा 2s Atomic Orbitals का 2s Atomic Orbitals के साथ Overlapping होगा और 2p Orbitals का 2p Orbitals के साथ Linear Combination होगा और क्योंकि ये एक Orbitals है ये भी एक Orbitals है तो जब ये 2 Orbitals कंबाइन करेंगे तो 2 नए Orbitals बनाएंगे क्या बनाएंगे देखिए ये दोनों कंबाइन किये और ये दोनों कंबाइन करने के बाद आप देखेंगे ये बनाएंगे 2 नए और लापिंग के बाद Molecular Orbital बनाएंगे फिर आप देखेंगे ऐसे ही 2S और 2S तो एस और 2S मिलके ये क्या बनाएंगे दो और बनाएंगे इसका नाम होगा Sigma 2S Bonding और इसका नाम होगा Sigma 2S Anti-Bonding तो इस तरीके से आप देखेंगे फिर ये आप देखेंगे जो 2P Orbital है ये कमबाइन करने के बाद इनका जो एनरजी का करम होगा वो कुछ अलग-अलग होगा आप देखेंगे इस तरीके से कमबाइन करेंगे यहाँ फर थोड़ा स्पेस कम है इसलिए हम नजदीक नजदीक दिखा रहे हैं सारे Orbital अब आप देखेंगे कि ये जो Orbital फॉर्म करेंगे तीन Orbital Atomic Orbital एक है और तीन Atomic Orbital दूसरे एक है ये दोनों जब कमबाइन करेंगे तो क्या करेंगे वन टू त्री फॉर फाइव सिक्स छे नए Molecular Orbital बनाएंगे जिसमें से इस Orbital का नाम क्या होगा Sigma 2PX Bonding फिर ये क्या है बच्चों Pi 2P ये जैट भी कहीं पर जैट लिखा होता है कहीं पर X लिखा होता है 2PX Bonding फिर आ जाएगा Pi 2PY Bonding इसका नाम क्या होगा Pi 2PX Anti-Bonding और ये होगा Pi 2PY Anti-Bonding और इसका नाम क्या होगा Sigma 2PZ Anti-Bonding तो इस तरीके से आप देखेंगे ये क्या है अब हम इनको क्या नाम देंगे इनको हम नाम देंगे ये क्या है MO ये क्या है Molecular Orbital किसके है A2 Molecular के जो A2 Molecular बन रहा है उसके ये Molecular Orbital है तो हमने क्या किया कि एक Left Side में हमने Atomic Orbitals को बढ़ते वे क्रम में रखा एक Atom के और दूसरी Right Side में हमने दूसरे Atom के Atomic Orbitals को Energy के बढ़ते वे क्रम में अरेंजि किया और फिर आप देखेंगे ये जो Atomic Orbitals है ये Linearly Combine होगे क्या बनाएंगे Molecular Orbitals का Formation करेंगे तो जब ये Molecular Orbitals का Formation करेंगे तो ये Molecular Orbitals में Electronic एक नया Configuration बनेगा फिर हम देखेंगे कि Electron अब कहां फिल होंगे In Orbitals में फिल होंगे तो हमें क्या करना है In Orbitals में Electrons को फिल करना है कई सारे आप Molecular Orbital Diagrams में देखेंगे यह 1S नहीं शो किया होगा क्योंकि आप देखेंगे कि जितनी एनरजी से यह Bonding Orbital की एनरजी कम हो रही है उतने से ही इसकी बढ़ रही है तो इसकी वजह से जो भी एनरजी में चेंज होगा जीर होगा इसको नहीं शो करते हैं क्योंकि जगह की कमी होती है बनाने के लिए इसलिए 1S को जनरली अवाइट करते हैं और जहां पर आप डाइग्राम जनरली देखते हैं अगर 2P Orbital का भी involvement है तो फिर 2S और 2P Orbital को ही शो करते हुए दिखाया जाता है तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं आपने देखा कि हम इस तरीके से Molecular Orbital डाइग्राम बना सकते हैं राइट साइट पर एटमिक और एटम के लेट साइट पर दूसरे एटम के एटमिक और बीटल हैं और जब पीछ में जो Linear Combination के बाद जो Molecular Orbital होते हैं उनकी एनरजी होती अगर आप सकते हैं सबसे कम एनरजी किसी है Von Ts bonding की फिर किसकी energy सिग्मai Von Ts bonding की सिग्मा 2S into bonding की सिग्मा 2S into bonding सिग्मा 2Pz bonding इन देन, आप देख रहे हैं, इन दोनों के एनर्जी का है, बराबर है, सिگमा 2, Пी, X, bonding, सिगमा 2, PY, bonding, फिर आप देख रहे हैं, एंकी ऐनर्जी बराबर है, फिर इस attention, यह energy मैं जिसे देख रहे हैं, जैसे یہ общ Ec geme, टो we SIM cheap one and optimal arerupita, यह से principle involved होते हैं जो electronic configuration में भी involved होते हैं तो उसमें पहला principle कौन सा है of power principle और आप power principle के according क्या होता है electron increasing order of energy में ही fill होंगे किसमें molecular orbitals की बात कर रहे हैं जो electrons की filling है molecular orbital में energy के बढ़ते वे क्रब में होगी for example पहले electron sigma 1s bonding में जाएगा फिर electron sigma 1s anti-bonding में जाएगा फिर sigma 2s bonding में जाएगा फिर sigma 2s anti-bonding में जाएगा इस तरीके से आप देखेंगे जो molecular orbitals हैं उनकी energy के बढ़ते वे क्रब में जाएगा क्योंकि अब जो molecule form हुआ है उसके molecular orbital में electronic arrangement दिखाना होगा जो कि उस molecule का electronic configuration होगा देन आप देखेंगे हुंड रूल तो यहाँ पर हुंड रूल का भी बालन होगा सारे के सारे जो रूल हैं वो फॉलो होगे हुंड रूल का मतलब है कि अगर दो orbital molecular orbital जिनकी energy बढ़ावर है जैसे हमने हैं then only pairing will take place इसी तरीके से मैंने आप से कहा कि दो molecular orbital एक है πाई टू पी एक्स बांडिंग और एक है पाई टू पी य बांडिंग क्योंकि इनकी energy बरावर है तो यहाँ पर हुंड रूल अपलाई होगा तो एक electron यहाँ बरेगा फिर एक electron यहाँ बरेगा then only pairing will take place तो हुंड रूल के according electrons की filling होगी electron अगर दो molecular orbital की energy बरावर है तो electron पहले singly बरेंगे then only they will pair up तीसरा जो rule है पॉलीज exclusion principle वो भी यहाँ पर फॉलो होता है कि एक जो molecular orbital होगा वो maximum दो electron उसमें हो सकते हैं और दोनों electron की spin क्या होगी अपॉजिट होगी तो एक molecular orbital देखिए दो electron आ रहे हैं और दूसरा molecular orbital जिसमें की 2 electron आ रहे हैं maximum number of electron तो 2 हैं और इन दोनों की spin है वो जो क्या होगी अपॉजिट होगी फिर आप देखेंगे जो electron filling होगी molecular orbitals में उसकी help से हमें molecule का electronic configuration मिलेगा. तो molecule का electronic configuration हमें कैसे मिलेगा? जब हम उसमें क्या करेंगे? electron की filling कर देंगे. फिर हम देखेंगे कि यह जो molecule اور orbital energy level diagram है उससे हमें क्या information मिलेगी? तो उससे हमें क्या information मिल सकती है? दो main information मिलेंगी. एक हमें मिलेगा Magnetic Behavior of Particular Molecule उस Particular Molecule का Magnetic Behavior क्या है तो हमें यह पता चलेगा दूसरा हमें पता चलेगा कि उसका Bond Order कितना है उस Molecule में Bond Order कितना है तो जो दो Main Information है वो एक है Magnetic Behavior का पता चलता है और दूसरी जो Information है वो हमें Bond Order का पता चलता है तो ये दो main information है इसमें अब हम पहला अगर लें कि जो magnetic behavior है उसका हमें कैसे पता चलेगा तो अगर हम electrons की feeling किसमे करें molecule orbitals में और अगर सारे के सारे molecule orbital में electron क्या हो पेर्ड हो तो वो molecule कैसा होगा डाया मेगनेटिक अगर electron कैसे हो अनपेर्ड हों तो molecule कैसा होगा पेरा मैगनेटिक हम इसको एक example से बताने की कोशिश करते हैं देखिए वापिस सामने जो diagram ड्रॉ किया था उसकी और हम चलते हैं और यहाँ पर आप देखिए मान लीजिए कि हम एक ऐसे molecule की बात कर रहे हैं जैसे मैं अगर hydrogen molecule की बात करूँ जहां पर एक electron 1s में होता है और एक electron 1s में होता है तो एक electron देखिए यहाँ है और एक electron यहाँ है तो जब यह दो electron हैं अब क्या बनगे है molecule और orbital बनगे फिर केवल 1s और 1s हम दिखाएंगे तो यह दोनों electron कहाँ चले जाएंगे इस orbital में चले जाएंगे तो इसका जो electronic configuration है वो क्या हो जाएगा इस particular compound के लिए electronic configuration क्या हो जाएगा अब Molecule का कितने electron हैं देखिए molecule और orbital में 1s वाणिण इसमें कितने electron हैं 2 electron है दोनों electron कैसे हैं paired हैं तो क्योंकि ये पेर्ड है इसलिए ये कैसा है डाया मेगनेटिक है नेचर में तो ये डाया मेगनेटिक है नेचर में क्योंकि इसमें कैसे इलेक्टरोन है पेर्ड इलेक्टरोन है तो हमें पता चल गया कि ये कैसा मॉलिक्यूल है डाया मेगनेटिक अगर यहाँ पर इन molecular orbitals में electron unpaired हो तो वो कैसा होगा पैरा-magnetic जिसे आप अनुचुम्बकिये भी कहते हैं और अगर यह paired होगा तो diamagnetic होगा जिसे आप प्रती चुम्बकिये पदार्थ भी कहते हैं तो एक information तो हमें यह मिलेगी कि हमें यह जो नया configuration मिला यहाँ पर paired electron है या unpaired है उससे हमें पता चलेगा कि molecule diamagnetic है या paramagnetic है दूसरी property जो हमने कहा कि हमें इससे पता चलेगा bond order के बारे में अब यह bond order क्या होता है bond order क्या होता है इसके लिए हम एक formula बताएंगे bond order क्या होता है बच्चों देखिए bond order is equal to क्या होता है bond order is equal to होता है one upon half and number of electrons in bonding MO's bonding molecular orbitals minus number of electrons in anti-bonding molecular orbitals अगर हम यह number of electrons in bonding molecular orbitals और number of electrons in anti-bonding molecular orbitals को का difference देखिए उसको 2 से divide करें तो हमें क्या मिलेगा bond order मिलेगा for example देखिए अभी जो हमने यहाँ पर electron की feeling की है तो यहाँ पर हम इसी example को लेते वे चलते हैं तो यहाँ पर bonding में कितने electron है two anti-bonding में कितने electron है zero तो bond order क्या हो जाएगा bond order हो जाएगा half into कितने electron से bonding पर two minus anti-bonding में कितने है zero तो bond order कितना हो जाएगा one तो आप देखिए bond order की value कितनी हो गई one तो अब इससे हमें क्या पता चलेगा इससे हमें पता चलता है कि अगर bond order one आता है इसका मतलब है कि single bond है इसका मतलब क्या है bond single है और अगर bond order two आता है तो two atoms के बीच में double bond है अगर bond order three आता है तो two atoms के बीच में triple bond है अगर bond order zero आता है कई जगह पर bond order zero आता है अब देखेंगे इसका मतलब molecule exist नहीं करता zero है bond बनेगा ही नहीं दोनों के बीच में इसका मतलब bond नहीं है तो जैसे हमारे पास जो है हमने देखा अभी इस example में कि ये जो bond order एक आया इसका मतलब है a और a के बीच में कितने bond है single bond तो अगर ये bond order zero होगा तो इसका मतलब है कि bond बने ही नहीं रहा है तो इसका मतलब है कि वो molecule exist नहीं करेगा तो ये information मिलेगी दूसरा आप देखेंगे जो bond order है it is directly proportional to bond dissociation energy in diatomic molecule bond order जितना अधिक होगा उतना मुश्किल होगा bond को तोड़ना एक diatomic molecule में क्योंकि bond dissociation energy भी उतनी अधिक लगेगी दीखेंगे जितना अधिक bond order होगा bond order को हम और कह सकते हैं it is directly proportional to bond strength तो जितना ज्यादा bond order होगा उतनी ज्यादा bond strength होगी और जितना ज्यादा bond order होगा bond order जो है वो क्या होगा inversely proportional होगा bond length के तो जितना ज्यादा bond order होगा उतनी कम bond length होगी जितनी कम bond length होगी उतनी कम strength उतनी ज्यादा strength होगी bond की तो हमें bond order अगर पता होगा तो हम bond strength भी बता सकते हैं जितना ज्यादा तो इस तरीके से आपने देखा बच्चों, if we conclude this lecture, then we will find, हमने देखा कि हम किस तरीके से molecular orbital energy level diagram बना सकते हैं, molecular orbital diagram बनाने के लिए हम एक left में एक atom के atomic orbitals की energy arrange कर दें, दूसरी साइट दूसरे atom की, atomic orbitals की energy arrange कर दें, then in between, जो molecular orbitals हैं, वो form होते हैं, और अगर in molecular orbitals में जो electrons की feeling होती है, वो according to bar rule, according to hund rule, according to poly exclusive principle होती है, और यह जो MOED होता है, इससे हमें क्या help मिलती है, एक तो हम magnetic behavior का पता सकते हैं, दूसरा हमें bond order पता चलता है, और अगर हमें bond order पता चलेगा, तो हमें उस particular molecule की existence and non-existence के बारे में, उसकी strength के बारे में, हमें पता चल जाएगा, okay, So, this is all about the drawing of molecular orbital energy level diagrams, in the next lecture we will meet again and we'll discuss about the molecular orbital energy level diagrams of FOMO nuclear diatomic molecules and some informations generated from this MOED, okay, So, thank you very much.